Welcome back to our channel Simply Studies with Chealsha and आज के हमारे HTET PGT computer science 24 के बैच में हम स्टार्ट करेंगे कंप्यूटर नेटवर्क को। लास्ट हमने एच टी एम एल कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। 50% सिलेबस हमारा कंप्लीट हो गया है, 50% से ज़्यादा ही हमारा सिलेबस एक्चुअली में कंप्लीट हुआ है। तो यहाँ पे हमारा कंप्यूटर नेटवर्क रहता है एंड then हम, अ, डी बी एम एस का एक पोर्शन हमारा रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कंप्यूटर नेटवर्क में सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे सिलेबस में क्या-क्या इंक्लूड किया गया है। तो यहाँ पे सिलेबस में है आपके computer network, networking and its needs, types of computer network, network models and their protocols, transmission media, guided and unguided, wired and wireless communication, WiFi, Bluetooth, cloud computing, public and private, internet, history of internet, working of internet, internet requirements, firewall, world wide web, web browser, web server, web portal, website, search engine, URL, web page, email, blogs, news group, video conferencing, TCP/IP, FTP, telnet, SMTP, HTTP, HTTPS, POP3। तो ये हमारा HTET computer network का क्या रहेगा, सिलेबस रहेगा, ठीक है। इसके अलावा ये जो क्लासेस है कंप्यूटर नेटवर्क की, वो आपका जो, अ, HPSC असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम है उसके लिए भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। आप उसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो देख सकते हैं, जितना कंप्यूटर नेटवर्क का पोर्शन वहाँ पे गिवन है आप उस कंटेंट के लिए ये क्लासेस देख सकते हैं। देन हमारा यूकेपीएससी जो लेक्चरर है कंप्यूटर साइंस, उसके एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी आप ये क्लासेस देख सकते हैं। एंड KVS EMRS exam, कहने का मतलब है कि अगर आपके सिलेबस में कंप्यूटर नेटवर्क इंक्लूड किया गया है, जो कि आपका इंक्लूड रहता ही है हर कंप्यूटर साइंस के एग्जाम में, तो आप ये क्लासेस देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा वन बाय वन। एंड इस बार हम कंप्यूटर नेटवर्क को काफ़ी डिटेलिंग में डिस्कस करेंगे एंड एकदम बेसिक से डिस्कस करेंगे। ज़्यादा लंबी लंबी क्लासेस हम यहाँ पे नहीं करेंगे क्योंकि अभी फ़िलहाल इतना टाइम है कि हम आराम से भी इसको कवर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फर्स्ट टाइम HTET का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो मैं आपको बता दूं कि HTET जो 23 का एग्ज़ाम हुआ था उसकी ऑलरेडी एक प्लेलिस्ट अवेलेबल है जिसमें HTET का जो अपडेटेड सिलेबस है वो सभी आपको मिल जाएगा। कंप्लीट करवाया गया था, लास्ट ईयर मैंने करवाया था, ठीक है।
एंड आप वहाँ से HTET के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उनको भी डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन जो अपडेटेड सिलेबस की मैं बात करूँ तो जो 23 में हुआ था वही क्या था आपका एक अपडेटेड सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका एक आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा। जो बाकी के क्वेश्चन पेपर है वो आपके ओल्ड सिलेबस के अकॉर्डिंग रहेंगे। तो लास्ट ईयर आपकी पाइथन ऐड की गई थी एंड का एक दो सिलेबस, एक दो सब्जेक्ट्स वहां से रिमूव किए गए थे, ठीक है। तो एक बार अपना सिलेबस जरूर चेक कर लेना। देन आपका जो एमसीक्यूज अवेलेबल है 1500 प्लस मैंने एमसीक्यूज करवा रखे हैं, Playlist अलग से अवेलेबल है, तो आप वहां से अपने एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर सकते हैं। मोस्टली आपके क्वेश्चंस इन्हीं में से आ जाते हैं, लास्ट ईयर भी आपके मोस्टली क्वेश्चंस इन्हीं में से आ गए थे, तो इसलिए आप इनकी भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इन सब की Playlist कहाँ पे मिलेगी, अगर आप डायरेक्टली आपको नहीं मिल पा रही है तो आप अपने वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको Playlist का लिंक मिल जाएगा। फिर भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे आपको Playlist का लिंक शेयर कर सकती हूँ। अदरवाइज टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी लिंक्स अवेलेबल होते हैं, डेली क्लासेस के लिंक वहाँ पे प्रोवाइड करवाए जाते हैं एंड इंपॉर्टेंट जो क्लासेस रहती हैं उनके लिंक भी वहाँ पे प्रोवाइड करवाए जाते हैं, ठीक है। इतना हो गया। एंड लास्ट इंपॉर्टेंट आपकी जो बात रहेगी वो कि आपकी जो हैंड रिटन नोट्स है वो अवेलेबल है, लेकिन नोट्स क्या रहते हैं आपके पेड रहेंगे, पीडीएफ्स आपकी पेड है, अदरवाइज आप अपने खुद के नोट्स भी प्रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास कंप्यूटर नेटवर्क की। अब यहाँ पे देखिए कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है। अगर आपको आता है तो आप रिवीजन के लिए इन क्लासेस को देख सकते हैं, अदरवाइज आप फर्स्ट टाइम प्रिपरेशन प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर काफ़ी लंबे टाइम के गैप के बाद प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप ये आराम से अपनी क्लासेस देखिए। यहाँ पे नोट्स बनाना चाहें तो नोट्स बना सकते हैं। क्लासेस अच्छी लगे तो क्लास को जरूर लाइक शेयर करना। अब चलिए यहाँ पे देखिए कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है। कंप्यूटर नेटवर्क की एक बेसिक सी जो डेफिनेशन होती है वो क्या होती है कि collection of interconnected devices. Computer network क्या है यहाँ पे, जो इंटरकनेक्टेड डिवाइसेस है उनकी कलेक्शन। इंटरकनेक्टेड का मतलब क्या हुआ कि ये जो डिवाइसेस है ये एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं, इसीलिए इनको इंटरकनेक्टेड कहा जाता है। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं ये बहुत सारे यहाँ पे डिवाइसेस हैं एंड ये क्या है, एक दूसरे से कनेक्ट है। अब यहाँ पे वो एक डिवाइसेस एक दूसरे से कनेक्ट है तो वो क्या बना रहे हैं यहाँ पे, एक नेटवर्क को फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। ये इंटरकनेक्टेड डिवाइसेस क्या फॉर्म कर रहे हैं, एक नेटवर्क को फॉर्म कर रहे हैं। एंड जब एक नेटवर्क को फॉर्म करते हैं तो जो आ, इनका सबसे एक हम कह सकते हैं कि बड़ा जो यूज़ होता है, बेनिफिट होता है, वो क्या रहता है कि ये रिसोर्सेज को शेयर करते हैं, इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं। जो सबसे मेन इसका यूज रहता है वो ये रहता है कि रिसोर्सेज को शेयर करना। जैसे कि किसी एक पीसी से प्रिंटर कनेक्ट है तो बाकी के पीसीस क्या कर सकते हैं, वहां पे नेटवर्क फॉर्म करके उस प्रिंटर का यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो इतना समझ में आया कि computer network is a collection of interconnected devices that share resources and information. जो मेन बेनिफिट होता है वो यही है कि वो रिसोर्सेज को शेयर कर सकते हैं एंड इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं, जैसे कि प्रिंटर को शेयर करना। ठीक है, सेकंड जो हमारे सिलेबस में इंक्लूड है वो है कि नीड ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क या networking. तो यहाँ पे कंप्यूटर नेटवर्क की क्या जरूरत है, क्या नीड है, क्यों जरूरत है, वो हम यहाँ पे देखेंगे। तो फर्स्ट जो यहाँ पे पॉइंट मेंशन है वो ये है कि कम्युनिकेशन। नेटवर्क फॉर्म करके हम क्या कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं जो बाकी के डिवाइसेस है या फिर पर्सन है जो नेटवर्क में कनेक्ट रहेंगे उनसे क्या कर सकते हो आप, कम्युनिकेट कर सकते हो। फिर चाहे आप कॉन्फ्रेंस का यूज़ कर सकते हो, आपका जो वॉइस कॉल है, वीडियो कॉल है, मैसेजेस है, ईमेल है, आप इन सब का यूज़ करके जो पर्सन्स है और डिवाइसेस है उनसे क्या कर सकते हो, कम्युनिकेट कर सकते हो। तो ये क्या रहेगा, इसके लिए कंप्यूटर नेटवर्क की रिक्वायरमेंट रहेगी। नीड की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि क्यों रिक्वायरमेंट है, क्यों हमें कंप्यूटर नेटवर्क चाहिए, क्यों networking चाहिए। सेकंड जो मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका यूज बताती हूँ, या अब ये यूजेस में भी आ जाएंगे लेकिन अभी फिलहाल नीड की बात है। सेकंड जो इसकी नीड रहेगी वो है रिसोर्स शेयरिंग की। जैसा मैंने अभी आपको एक एग्जांपल भी दिया कि आप प्रिंटर को शेयर कर सकते हो, तो नेटवर्क फॉर्म करके आप अपने हार्डवेयर जो डिवाइसेस है, हार्डवेयर रिसोर्सेज है, उनको क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। ठीक है, एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सी कंप्यूटर नेटवर्क की रिक्वायरमेंट है, कौन से कंप्यूटर नेटवर्क की नीड है, कौन सी नहीं है। नेक्स्ट हमारी है यहाँ पे जो रीजन है वो है डेटा शेयरिंग। हम क्या कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, नेटवर्क को फॉर्म करके इजीली आप अपने डेटा को शेयर कर सकते हो। Access to the internet, computer network की हेल्प से आप इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हो, जिससे कि आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन को यहाँ पे सर्च कर सकते हो, अपने एंटरटेनमेंट के पर्पज से, एजुकेशनल पर्पज से यहाँ पे नॉलेज गेन कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे इंटरनेट को एक्सेस किया जा सकता है। फिफ्थ यहाँ पे कंप्यूटर नेटवर्क की नीड में है रिमोट एक्सेस। रिमोट एक्सेस का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे आजकल जो एक चल भी रहा है क्या, वर्क फ्रॉम होम। ठीक है, वर्क फ्रॉम होम का जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट चला हुआ है वो कैसे आ रहा है आपका, नेटवर्क की हेल्प से। तो जो रिमोटली एरियाज है वो भी क्या किया जा सकता है, इनको यहाँ पे एक्सेस किया जा सकता है नेटवर्क फॉर्म करके। डेटा बैकअप, कंप्यूटर नेटवर्क की हेल्प से हम हमारे डेटा का बैकअप ले सकते हैं, इसलिए ये भी एक रिक्वायरमेंट रहेगी, नीड रहेगी।
स्केलेबिलिटी, ठीक है, यहाँ पे आप अपने बिजनेस को क्या कर सकते हो, एक्सपेंड कर सकते हो नेटवर्क का फॉर्म करके। सिक्योरिटी, सिक्योरिटी प्रोवाइड की जा सकती है आप कंप्यूटर नेटवर्क का यूज करके, firewall, encryption, intrusion detection system, इन सब का यूज कर सकते हो एंड अपने डेटा को क्या कर सकते हो, सिक्योर कर सकते हो। ई कॉमर्स, ई कॉमर्स का मतलब क्या हुआ, ऑनलाइन शॉपिंग या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन जो होती है उनके लिए हम कंप्यूटर नेटवर्क का यूज कर सकते हैं। एजुकेशन, एजुकेशन डिपार्टमेंट में ई लर्निंग का जो कॉन्सेप्ट होता है, ऑनलाइन जो एजुकेशन है उसके लिए हम कंप्यूटर नेटवर्क का यूज कर सकते हैं। हेल्थ केयर नेटवर्क का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, जो हमारा हेल्थ केयर डिपार्टमेंट होता है, आप अपने मेडिकल रिकॉर्ड शेयर सेव कर सकते हो, जो पेशेंट्स का डेटा होता है आप उनको शेयर कर सकते हो, मेडिसिन्स वगैरह का रिकॉर्ड रख सकते हो। स्मार्ट डिवाइसेस, आप यहाँ पे जो स्मार्ट डिवाइसेस है उनसे क्या कर सकते हो अपने, जैसे कि मैं एग्जांपल दूं, आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपने जो स्मार्ट टीवी है उसको कनेक्ट कर सकते हो एंड then अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपने स्मार्ट टीवी को एक्सेस कर सकते हो। तो ये भी आप नेटवर्क का यूज़ करके कर सकते हो, ठीक है। देन यहाँ पे research and innovation, research and innovation में आपका नेटवर्क काफ़ी हेल्पफुल रहता है यहाँ पे। तो ये जो कुछ रीजंस है जिनसे हमें पता चला कि आपकी networking की नीड क्यों है, ठीक है, networking की रिक्वायरमेंट क्यों है, उसके लिए हमने यहाँ पे कुछ रीजंस देखे। कंप्यूटर नेटवर्क क्या होता है, collection of interconnected devices. And यहाँ पे नीड ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क में जो सबसे पहला पॉइंट हमने देखा वो क्या है कि कम्युनिकेशन में होता है। देन हम रिसोर्स शेयर कर सकते हैं, डेटा शेयर कर सकते हैं, इंटरनेट को एक्सेस किया जा सकता है, आप रिमोटली एक्सेस कर सकते हो एरियाज को, डेटा का बैकअप ले सकते हैं, अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर सकते हो, सिक्योरिटी यहाँ पे मिलती है, ई कॉमर्स में यूज होता है, एजुकेशन डिपार्टमेंट में यूज होता है, हेल्थ केयर डिपार्टमेंट में हम यूज करते हैं। स्मार्ट डिवाइसेस को आप अपने जो होम ऑटोमेटा है, इंडस्ट्रियल कंट्रोल है, उनमें क्या कर सकते हो, कम्युनिकेट या कनेक्ट कर सकते हो। रिसर्च एंड इनोवेशन में हम इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने क्या देखा कि हमारे कंप्यूटर नेटवर्क या networking की नीड क्यों है, ठीक है। तो ये हमने बेसिक सा आज की क्लास में इंट्रोडक्टरी पार्ट देखा। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे कंप्यूटर नेटवर्क के क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है एंड साथ ही में उसके क्या ड्रॉबैक्स है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Okay, thank you.